Hello and welcome to Padhre classes. आप सभी स्टूडेंट्स का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। तो आज हम एक नए एंट्रेंस एग्जामिनेशन के बारे में डिस्कशन करेंगे जो कि पहली बार ही कंडक्ट करवाया जा रहा है हरियाणा के अंदर। तो इस एंट्रेंस एग्जाम का नाम होता है OCET रखा गया है और ये पहली बार 2022 में ही कंडक्ट करवाया जा रहा है। ठीक है, OCET की फुल फॉर्म है online common entrance test. Online common entrance test. जो भी स्टूडेंट b pharmacy करना चाहते हैं या उससे जुड़े हुए और भी कोर्सेज करना चाहते हैं तो उन सभी को अब अगर एडमिशन लेना है किसी भी गवर्नमेंट कॉलेज में, किसी भी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में या प्राइवेट यूनिवर्सिटी में, उन सभी को ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा और इस एंट्रेंस का एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ेगा। उसके बाद ही वो एलिजिबल हो पाएंगे एडमिशन लेने के। तो जो स्टूडेंट्स भी b pharmacy करना चाहते हैं फ्यूचर में, तो सब कुछ डिटेल में डिस्कशन करेंगे कि कितनी सीटें हैं, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, पेपर पैटर्न क्या है, कितनी सीटें हैं, कहाँ कहाँ हैं, सब कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। एंड वेरी वेरी हेल्पफुल ये वीडियो रहने वाली है स्टूडेंट्स के लिए। तो स्टूडेंट्स, ये जितनी भी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ ये सारी ऑफिशियल प्रोस्पेक्टस से है। तो department of technical education Haryana ने ये एडमिशन बोर्ड से जारी किया है। तो यहाँ पे आप सब सब देख सकते हैं कि किसके लिए, b pharmacy या फिर b pharmacy लेटरल एंट्री। तो ये सेशन 2022-23 में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो किस the university of departments government and private institution deemed to be university departments, private university departments approved by Pharmacy Council of India situated in the state of Haryana. अगर फार्मेसी से रिलेटेड किसी भी इंस्टीट्यूशन में आपको एडमिशन लेना है तो आपको फाइनली ये एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ेगा, उसी के बाद आप एलिजिबल हो पाएंगे। तो स्टूडेंट, सबसे ज़रूरी होता है इंपॉर्टेंट डेट्स कि सर एप्लीकेशन फॉर्म कब से कब तक भर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे अगर बात की जाए तो सबसे पहले तो एडमिशन किस बेसिस पे होगा। एडमिशन होगा आपका on the basis of rank on the online common entrance test conducted by HSTES pharmacy B pharmacy. तो ये आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म है ऑनलाइन, देखो अवेलेबिलिटी ऑफ ऑनलाइन एडमिशन जो हो गए थे वो 11 जुलाई से, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 27 जुलाई से स्टार्ट हुए थे और 17 अगस्त तक आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। 17 अगस्त यानी कि अभी भी लास्ट डेट बची हुई है। अगर आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो अभी भी लास्ट डेट बची हुई है, 17 अगस्त तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एडमिट कार्ड जो है आपके ऑनलाइन कॉमन एंट्रेंस टेस्ट के वो 19 अगस्त को आ जाएंगे। उसके बाद ये जो पेपर कंडक्ट करवाया जाएगा, जो एंट्रेंस टेस्ट होगा, ये आपका 22 अगस्त से लेके और 26 अगस्त के बीच में कंडक्ट करवाया जाएगा और वो आपको एडमिट कार्ड पे डिटेल्स शो हो जाएंगी।
30 तारीख को इसका जो है रैंक वगैरह यानी कि रिजल्ट 30 अगस्त को रिलीज कर दिया जाएगा और उसके बाद पूरा काउंसलिंग का स्केड्यूल भी यहाँ पे दिया हुआ है। किस वेबसाइट पे जाके आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने हैं, तो ये देखिए W W dot tech admission admissions H R Y G O V dot in, इस एप्लीके इस, इस वेबसाइट के ऊपर आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने हैं। इस वेबसाइट के ऊपर आप इसके एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं कि फीस कितनी लगेगी अगर हम एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो। One time registration cum application fees, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वन थाउजेंड रुपीज़ फीस है। ऑल रिजर्व्ड कैटेगरी, चाहे एससी हो, डीएससी हो, बीसी हो, पीएच हो, गर्ल्स हो, तो उनको लगेंगे सात सौ रुपये एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के। एक बार फिर से देख लीजिए कि आपको किस वेबसाइट के ऊपर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो वो है आपका tech admissions H R Y G O V dot in के ऊपर आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं जी एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कौन स्टूडेंट है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो बीएससी एग्रीकल्चर की तैयारी कर रहे थे या और भी वीएलडी वगैरह की तैयारी कर रहे थे, वो भी इंटरेस्टेड रखते होंगे इस फील्ड में। तो अब हम बात करेंगे कि अगर B F S B pharmacy आपको करनी है, b pharmacy, तो उसकी क्या-क्या एलिजिबिलिटी होती है। तो सबसे जरूरी है कि मिनिमम सत्रह साल एज हो, हो गई हो, सत्रह या सत्रह साल से ज्यादा का होना चाहिए इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक। इकतीस बारह दो हज़ार बाईस तक उसकी एज जो है वो सत्रह या सत्रह से ऊपर होनी चाहिए। उसके बाद क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी क्या है, candidate shall have passed ten plus two examination conducted by respective state, यानी कि आपने ट्वेल्थ की हुई होनी चाहिए। ट्वेल्थ किस किस सब्जेक्ट वाले, with English as one of the subject जो कि होता ही है लगभग, उसके अलावा यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, यानी कि नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट भी एलिजिबल हैं b pharmacy के लिए, नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट भी एलिजिबल है b pharmacy के लिए, एंड बायोलॉजी यानी कि आपका जो है, अ, मेडिकल वाले स्टूडेंट भी एलिजिबल है। अगर किसी स्टूडेंट के पास पीसीबीएम चारों सब्जेक्ट है तो वो भी एलिजिबल है। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ट्वेल्थ में मेडिकल नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट्स जो है एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं b pharmacy का। बेसिस ऑफ एडमिशन मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है कि एंट्रेंस बेसिस पे आपका एडमिशन होगा और उस एंट्रेंस का नाम है ऑनलाइन कॉमन एंट्रेंस टेस्ट। ये ऑनलाइन पेपर होगा। ये हाई कोर्ट ने सारी इस बार गड़बड़ियां हो गई थी काफ़ी चीज़ें, तो अब फाइनली ये है कि एक एंट्रेंस लिया जा रहा है, नया एंट्रेंस अनाउंस किया गया है। अब बात करते हैं जी जो ये पेपर होगा इसका सिलेबस क्या है, कितने नंबर का है। तो ये नब्बे नंबर का होगा पेपर, नब्बे नंबर का होगा।
इसमें फिजिक्स के 30 क्वेश्चन आएंगे जो कि 30 मार्क्स के होंगे, ये कंपलसरी है। फिजिक्स के 30 क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, केमिस्ट्री के 30 क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। उसके बाद अगर आपके पास मैथमेटिक्स था तो मैथमेटिक्स के 30 क्वेश्चन आएंगे। अगर आपके पास बायोलॉजी थी, देखिए बोटनी एंड जूलॉजी ये दोनों ही बायोलॉजी का पार्ट है, अगर आपके पास ट्वेल्थ में मेडिकल थी तो 30 क्वेश्चन आपके मेडिकल के आएंगे, है ना। तो 90 क्वेश्चन जो टोटल आएंगे, 30 फिजिक्स, 30 केमिस्ट्री, 30 क्वेश्चन या मैथ के या बायोलॉजी के। उसके बाद देखिए 1 and 2 are attempt by candidate for both streams and PCB में आपको कोई भी एक सिलेक्ट करना पड़ेगा रहा। उसके बाद बात यह आती है जी, ये एंट्रेंस जो आएगा इसका सिलेबस क्या है। इसका सिलेबस सीधी सी बात है कि medical, non medical, eleven twelfth. Syllabus of online common entrance test B pharmacy के लिए, syllabus for the online common entrance test for B pharmacy 2022 is 11th and 12th PCM and PCB stream. तो ये जो आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे यहाँ पे फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, ये 11th और 12th लेवल के जो है टॉपिक से पूछे जाएंगे। अगर आप इस एंट्रेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इस चैनल पे बहुत सारी वीडियोज अवेलेबल है, आपको फिजिक्स की, केमिस्ट्री की, बायोलॉजी की मिल जाएंगी, मैथमेटिक्स की मिल जाएंगी, जो आपको एंट्रेंस में काफ़ी हेल्प करेगी। उसके अलावा आप हम, हमसे हमारी ऐप के थ्रू भी जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी कोर्सेज अवेलेबल है, उनसे भी आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा। उसके बाद ये है कि कहाँ कहाँ पे आपका ये एंट्रेंस टेस्ट होगा, तो गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल जो है आपका अंबाला सिटी, वहाँ पे सेंटर रहेगा। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल नीलोखेड़ी में रहेगा। कुरुक्षेत्रा में जो university institution of engineering technology है, डी करस्ट यूनिवर्सिटी जो है मुरथल के अंदर वहाँ रहेगा। Government polytechnical for women Faridabad and MD university के अंदर जो यूआईटी होता है उसके अंदर भी होगा। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निकल कॉलेज हिसार के अंदर भी होगा। तो ये कुछ ऐसे हैं जहां पे आपका ये एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया जाएगा, ठीक है, इन इन लोकेशन पे वो आप जब फॉर्म फिल करेंगे। और सीटें कितनी है किस किस यूनिवर्सिटी के अंदर, हालांकि बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, थोड़ा सा डिटेल आप जाएंगे प्रोस्पेक्टस पढ़ लेना, लेकिन ये है सारी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट या फिर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट हरियाणा के अंदर b pharmacy के लिए। एक तो है जो डिपार्टमेंट ऑफ फार्मा, फार्मा इसको साइंस बोलेंगे बेसिकली, फार्मा से रिलेटेड ये इंस्टीट्यूशन है एमडीयू यूनिवर्सिटी के अंदर, इसके अंदर 60 सीटें हैं। यूनिवर्सिटी कुरुक्षेत्रा यूनिवर्सिटी के अंदर भी डिपार्टमेंट है फार्मा का, वहाँ पे 100 सीटें हैं। एंड गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी जीजेयू हिसार के अंदर भी डिपार्टमेंट है फार्मा का, वहाँ पे भी 60 सीटें हैं। Swami Dayanand post graduate institution of pharma science, ये आपका जो पंडित बीडी शर्मा यूनिवर्सिटी है रोहतक के अंदर, वहाँ पे भी 60 सीटें हैं। डिपार्ट इंदिरा गांधी आईजीयू यूनिवर्सिटी के अंदर भी 60 सीटें हैं आपका।
एंड गुरुग्राम यूनिवर्सिटी के अंदर भी साठ सीटें हैं। उसके बाद चौधरी बंसीलाल यूनिवर्सिटी भिवानी, भिवानी के अंदर भी सात, सा, साठ सीटें हैं। Department of pharma education and research BPS महिला विश्वविद्यालय खानपुर कला डिस्ट्रिक्ट साठ सीटें यहाँ पे भी है। तो ये तो सिर्फ मैंने गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की बताया है, बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, बहुत सारे गवर्नमेंट एडेड इंस्टीट्यूशन है, बहुत सारी सीटें हैं। तो सभी के लिए ऐसा नहीं है कि आपको प्राइवेट में एडमिशन लेना है तो ये एंट्रेंस नहीं देना पड़ेगा, एंट्रेंस सभी के लिए एलिजिबल है, सभी को यह एंट्रेंस देना ही देना पड़ेगा। तो देखिए भाई, सारी जानकारी मैंने आपको दे दी है। एक नया एंट्रेंस इस बार लेके आया गया है b pharmacy के लिए और सारी eligibility, important dates, qualification, entrance test सब कुछ मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर कीजिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको अवेयरनेस नहीं है अबाउट इस एंट्रेंस के बारे में, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं, इन कोर्सेज की तैयारी करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे दो कॉन्टैक्ट नंबर लिख रहा हूँ, आप ये दोनों कॉन्टैक्ट नंबर पे हमसे जुड़ सकते हैं। एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप एक बार ज़रूर जो है ज़रूर आप विजिट कर सकते हैं उसके ऊपर और वहाँ पे भी कोर्सेज देख सकते हैं। इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.